Hello friends, welcome to Indian study. Indian study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए UPSSSC PET का टेस्ट लेकर के आया हूं और आपके एडमिट कार्ड भी आ चुके हैं सभी लोगों के। तो अब आपका एग्जाम 24 अगस्त को कंफर्म है। अब आपके लिए प्रैक्टिस से अच्छी कोई चीज़ नहीं है, सारी चीज़ भूल जाओ, केवल प्रैक्टिस पे ध्यान दो। जितना आपने पढ़ा उसको अब परखने का मौका है। तो इसलिए भैया प्रैक्टिस सेट मैं चला रहा हूँ, देखो आराम से बताओ कि आपके इस प्रैक्टिस सेट में कितने नंबर आ रहे हैं। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है, शिवाजी की घुड़सवार सेना में सबसे नीचे की श्रेणी का अधिकारी कौन था? तो सही आंसर हो जाएगा सर आपका हवलदार, पहला ही ऑप्शन करेक्ट। कृष्णदेव राय ने अमुक्त मालदव की रचना किस भाषा में की थी? किस भाषा में की थी? तेलुगु भाषा में। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। यहाँ पर राजवंश दिए और उनकी राजधानी दी है, तो सूची एक को सूची दो से मिलाना है। प्रतिहार वंश की राजधानी क्या थी सर? कन्नौज। चोल की राजधानी क्या थी? चोल की थी सर तंजोर। उसके बाद परमार की क्या थी? परमार की थी सर धारा। और सोलंकी की क्या थी? सोलंकी की थी आपकी अहिनवाड़। यानी कि किससे किससे मिलेगा? पहला चौथे से, दूसरा पहले से, तीसरा तीसरे से और चौथा दूसरे से। कौन से ऑप्शंस में दिया? चौथे ऑप्शंस में दिया, चौथा ऑप्शंस बिल्कुल करेक्ट। निम्नलिखित अभिलेखों में से किसमें चंद्रगुप्त मौर्य और अशोक दोनों के नाम का उल्लेख है? तो सही आंसर हो जाएगा स्कंदगुप्त का जूनागढ़ अभिलेख, चौथा ऑप्शन करेक्ट। नचिकेता और यम के बीच सुप्रतिष्ठित सम्मान उल्लेखित है कठोपनिषद में, चौथा तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, अनअकैडमी के प्लस प्लेटफॉर्म पर आप लोगों के लिए बहुत सारे कोर्स चलाए जा रहे हैं। बहुत सारे क्या, जितने भी उत्तर प्रदेश के अंदर आगामी एग्जाम है उनसे रिलेटेड सारे कोर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। जैसे UPSI, UP triple S C, PET, UP Lekhpal, ये सभी बैच चल रहे हैं। यूपीपीएससी का बैच भी आपका, जिसका एग्जाम अक्टूबर में आप सभी लोग जानते हैं 16 अगस्त से स्टार्ट हो गया ये वाला, है ना। ये सारे रिवीजन बैचेज हैं, है ना, और इंग्लिश मीडियम वाला बैच है। और यहाँ पर देख लीजिए 17 अगस्त से आपका ये 60 डेज़ के लिए है, ठीक है। जीएस वाला ये वाले बैच बैच स्टार्ट हो गया। लोअर पीसीएस के लिए ये 17 अगस्त से स्टार्ट हो गया। उसके बाद 2022 को टारगेट मान करके अगर आप तैयारी कर रहे हो तो ये वाला बैच आपका 18 अगस्त से स्टार्ट होगा, एक साल का टारगेटेड बैच है। इन सभी बैचेस को आपको खरीदने के लिए केवल एक ही सब्सक्रिप्शन देना है, है ना। यूपी ट्रिपल एस सी कैटेगरी के अंतर्गत आपको सब्सक्रिप्शन परचेस करना है। जब आप सब्सक्रिप्शन परचेस करो तो Refrral Code की जगह अपने चैनल का नाम INDIANSTUDY अप्लाई कीजिएगा, तो क्लास आपकी या आपको इंस्टेंट 10% का डिस्काउंट प्राप्त हो जाएगा और आपको सारे कोर्स जो है वो एक्सेस करने को मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि राष्ट्रीय आंदोलन की अवधि में जिस घटना ने मतभेद के बीज बोए एवं अंततः देश का विभाजन कराया था, तो वह कौन सा आंदोलन था? तो सही आंसर हो जाएगा आपका विधानसभाओं में मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन क्षेत्रों और स्थानों का आरक्षण। चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर, करेक्ट हो जाएगा। भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ करने के पूर्व दिन महात्मा गांधी ने महात्मा गांधी ने राजसी रियासत के राजाओं को अपनी जनता की प्रभुसत्ता स्वीकार करने को कहा, तो केवल तीसरा ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोतीलाल नेहरू और सी आर दास द्वारा 1923 में गठित पार्टी का नाम क्या था? सिंपल क्वेश्चन। तो कौन सी पार्टी गठित की थी सर? स्वराज पार्टी, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। 1904 में क्रांतिकारी संगठन अभिनव भारती संगठित किया था महाराष्ट्र में, चौथा ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में से किसने भारतीय राष्ट्रीय या भारतीय संघ एवं राष्ट्रीय सम्मेलन दोनों की स्थापना की? सुरेंद्र नाथ बनर्जी तथा आनंद मोहन बोस, पहला ऑप्शन करेक्ट। वायुमंडल के किस मंडल वायुमंडल के किस मंडल में 1000 मीटर ऊपर जाने पर तापमान 6.5 सेंटीग्रेड की दर से कम हो जाता है? तो सही आंसर हो जाएगा सर आपका झूम मंडल। पर्वतों की उत्पत्ति का रेडियोधर्मिता सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया? तो सही आंसर हो जाएगा सर आपका जॉली ने, पहला ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में से कौन या कौन से खनिज बिहार में मिलते हैं? जल्दी बताओ। आपको लोहा अयस्क जो है वो आपको बिहार में देखने को मिलेगा, है ना? तो केवल दूसरा ही ऑप्शन करेक्ट होगा सर। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूची एक को सूची दो से मिलाना है, नगर दिए उनके बस उनके बगल में बसी हुई आपको नदी बनाना है, कौन सा नगर कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है। बढ़िया क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, जल्दी बताओ। गोरखपुर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो गोरखपुर है आपका राप्ती। फैजाबाद, फैजाबाद है आपका कौन सी नदी? सरयू। फैजाबाद का मतलब अयोध्या से और अयोध्या यानी कि सरयू। उसके बाद है कानपुर, गंगा नदी पर बसा हुआ है, और आगरा यमुना नदी पर। चार दो एक तीन दूसरे ऑप्शंस में दिया। इसमें भी आपको बताना है मुख्यालय दिए, मुख्यालय बताना है। एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ है? तो ये तो आपका मनीला में स्थित है, है ना। पहला कहाँ पर, मनीला कहाँ पर है ये भी पता होना चाहिए। फिलीपींस में है, है ना। अब फिलीपींस ऑप्शंस में दिया एशियाई विकास बैंक, फिलीपींस तो ऑप्शंस में ही नहीं है। अच्छा वो कह रहा है कि कौन सा सुमेलित सही है। अच्छा वो कह रहा है एशियाई विकास बैंक का टोक्यो, ये तो गलत है, सरासर गलत है, ठीक है। उसके बाद है आपका एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग, उसका सिंगापुर, ये बिल्कुल ठीक है। और दक्षिण पूर्व का जकार्ता इंडोनेशिया में बैंकॉक दे रहा है, ये भी गलत है। तो दूसरा ही सही है केवल, तो केवल दूसरा सही है। किस वर्ष को भारत के जनसांख्यिकी का विभाजक कहा जाता है? तो 1921 को कहा जाता है। निर्मल ग्राम पुरस्कार का उद्देश्य क्या है? स्वच्छ स्वच्छता, पहला ही ऑप्शन करेक्ट। न्यूनतम समर्थन मूल्य का निर्धारक है कृषि लागत एवं मूल्य आयोग, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में से कौन सा उपनाम अमर्त्य सेन से संबंधित है?
सक्षमता उप, उपागम, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। वित्त आयोग का मुख्य कार्य क्या है? केंद्रीय करों में राज्य के भागों तथा केंद्र द्वारा राज्यों के लिए, पहला ऑप्शन करेक्ट। भारत में चुनाव की प्रक्रिया के संबंध में विस्तार से बताया गया है संसदीय कानूनों के द्वारा, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना पद त्याग सकता है पत्र लिखकर किसको? राष्ट्रपति को, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। क्षेत्रीय परिषद का अध्यक्ष होता है गृह मंत्री और यह पद इन दोनों होता है। निम्नलिखित में से एक भारतीय संविधान के अंतर्गत राज्य का नीति निर्देश तत्व नहीं है। युवकों को रोजगार देना, चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद के प्रावधानों के अंतर्गत संशोधन किया जाता है? अनुच्छेद 368, पहला ऑप्शन करेक्ट। एथलीट फुट बीमारी होती है तो यह फफूंद से होती है, दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। मानव शरीर में सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है? पिट्यूटरी, चौथा ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में से किस विस्फोटक का नाम नोबेल तेल है? Important questions. T N T, T N G, sorry T N G, यानी कि इस क्वेश्चन का पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर? करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तैरने के तालाब, तैरने के तालाब में तैरने से मनुष्य की त्वचा जल जाती है क्यों? या तालाब में तैरने से मनुष्य की त्वचा क्यों जल जाती है? ये हटा दो। क्लोरीन के कारण, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। केल्विन मापन में मनुष्य के शरीर का सामान्य तापमान कितना होता है? 310। बेसिकली होता है सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड, दो सौ तिहत्तर में जोड़ दो 310 आएगा, है ना। इस तरीके से करो। आगा खां गोल्ड कप किस खेल से संबंधित है? आराम से बता सकते, सिंपल है। आगा खां गोल्ड कप की बात हो रही है, जबकि आगा खां कप ये हॉकी से है और आगा खां गोल्ड कप ये आपका फुटबॉल से है, ध्यान रखना। भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? 29 अगस्त, है ना, ध्यानचंद की स्मृति में। हाल ही में किस राज्य ने चिड़ियाघरों एवं हिरण उद्यानों में जंगली जानवरों के अधिग्रहण की योजना शुरू की? तो सही आंसर हो जाएगा आपका हरियाणा, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। वनों की कमी, नगरीकरण और प्रदूषण का वर्णन सभी निम्नलिखित किस कारण से हैं? आबादी बढ़ना, चौथा ऑप्शन करेक्ट। अंतर्राष्ट्रीय परमाणु एजेंसी का मुख्यालय वियना में, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। पटाखा किस देश की मुद्रा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। पटाखा जो है वो किस देश की मुद्रा है? 56 मकाऊ, तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कहाँ की है सर? मकाऊ की है पटाखा। भारत के किसी राज्य के राज्यपाल के पद का आधिकारिक कार्यकाल कितने वर्ष का होता है, कितने दिनों का होता है या कितने वर्ष का? बेसिकली तो देखो 5 वर्ष होता है, लेकिन ये काम करते हैं राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत, है ना। अगर वर्षों में ऑप्शंस हैं तो आप 5 वर्ष लगाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका सूची एक कौन सा सम्मिलित नहीं है? बड़ा इमामबाड़ा लखनऊ में स्थित है, बिल्कुल ठीक है। निशात बाग जम्मू कश्मीर भी ठीक है। फिरोज शाह कोटला दिल्ली ठीक है। हुमायूं का मकबरा इलाहाबाद, ये गलत है, हुमायूं का मकबरा दिल्ली में है, ठीक है। चटगांव बंदरगाह ने हाल ही में संपन्न हुआ नौसैनिक अभ्यास कैरेट 2020 में बांग्लादेश के साथ शामिल हुआ था। कौन? अमेरिका, चौथा ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि वित्त वर्ष 2021 से 22 के लिए आम बजट के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है, ये आपको बताना है। बढ़िया क्वेश्चन है। वो जो कह रहा है कि सरकार की सर्वाधिक आमदनी वस्तु एवं सेवा कर से होती है, बिल्कुल होती है। सरकार का सर्वाधिक खर्च ब्याज पर होता है, बिल्कुल होता है। रक्षा बजट कुल बजट का 8% है, ये भी बिल्कुल ठीक है। तो तीनों ही सही है। Eight, eighteen fifty seven the sword of Mastan पुस्तक के लेखक कौन है? तो सही आंसर हो जाएगा आपका विनीत वाजपेयी, दूसरा option correct. The Economist Intelligent Unit द्वारा जारी 2020 के लोकतंत्र सूचकांक में भारत की रैंकिंग कितनी है? तो सही आंसर हो जाएगा सर आपका भारत का तिरपनवा स्थान है। चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर, करेक्ट हो जाएगा। ये लास्ट क्वेश्चन था, लेकिन इस क्वेश्चन का आंसर मैंने बता दिया। लेकिन दोस्तों मैं आपसे क्वेश्चंस पूछ रहा हूँ, उस क्वेश्चंस का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है, है ना। क्वेश्चन से आपका बांधों से मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूँ कि भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर है और किस राज्य में है, है ना। इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। तो दोस्तों ये थे आपके 60 जीके के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि मैंने आज के वीडियो में आपको कंप्लीट करवा दी है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।